देश को कैशलेस बनाने की दिशा में केंदर सरकार एक और बड़ा कदम उठाने जा रही है और वो ये कि देश के सभी सेविंग अकाउंट्स यानि के बचत खातों को आधार कार्ट से जोड़ा जाएगा ताकि आधार नंबर का इस्तिमाल करके जादा से जादा कैशलेस ट्रांजेक्शन की जा सके सरकार का ये कदम खासतोर पर उन लोगों के लिए काफी फायदे मन साबित होगा जिनके पास आज तक मोबाइल फोन नहीं है देश में मोबाइल फोन ना रखने वालों की संख्या 30 करोड से उपर है बाब जोदिस के आधार कार्ट जब उनके बचत खातों से जुड़ेंगे तो फिर वो भी डिजिटल अर्थ व्यवस्ता को आगे बढ़ाने में अपनी भूमी का निभा सकेंगे और कैशलेस यानि के डिजिटल पेमेंट कर सकेंगे हैरानी इस बात की है कि सरकार के इतनी कोशिशों के बाबजूद देश भर के करीब 112 करोड खातों में से केवल 40 करोड खाते ही आज तक आधार नंबर से जोड़ सके हैं बहराल प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने एक तीर से दो निशाने वाली इस योजना को हरी जंडी दिखा दी है क्योंकि एक तरफ देश इससे डिजिटल बनेगा तो दूसरी तरफ भिष्टचार पर ये किसी हतोड़े की चोट से जरा भी कम नहीं होगा